Hello Friends, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग भी अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम फटे पुराने बेकार पड़े कपड़ों से मार्केट में मिलने वाले महंगे गुदगुदे पायदान को घर पर बना के रेडी करेंगे और वाटरप्रूफ हम इसको बनाएंगे। मशीन वॉशेबल है, हाथ वॉशेबल है और फटे पुराने कपड़ों से हम इसको बना के रेडी करेंगे। और इस न्यू ट्रिक से आप डोरमेट बना सकते हैं, पायदान बना सकते हैं, कालीन बना सकते हैं, galicha बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमको कपड़ों को कट कर लेना है। तो यहाँ पे आप किसी भी पुराने कपड़े का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बेडशीट का कपड़ा कट कर लिया है और एक प्लास्टिक की बोरी मैंने कट कर ली है। और कोई भी पुराना आपको कंबल लेना है। हम सभी लोगों के घरों पे फटा पुराना बेकार कंबल मिल ही जाएगा, तो कंबल का यूज करेंगे जिससे कि जो नीचे की तरफ की जो साइड होगी ना डोरमेट की, वो स्लिप नहीं होगी। नीचे प्लास्टिक की बोरी रखना है, बीच में कंबल हमको रखना है और ऊपर आप बेडशीट का कपड़ा भी यूज कर सकते हैं या फिर आपके पास कोई पुरानी साड़ी है तो उसका कपड़ा भी आप यूज कर सकते हैं। तो ये जो बेडशीट है पुरानी, इसको मैंने उल्टा करके रखा है देखिए। और यहाँ पे बीच पे थोड़ी सी जगह हम छोड़ेंगे और चारों तरफ से सिलाई लगाएंगे। इसका साइज मैं आपको बता देती हूँ, अट्ठाईस इंच इसकी लंबाई है और उन्नीस इंच इसकी चौड़ाई मैंने रखी है। बड़ा छोटा साइज आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। चारों तरफ से मैंने सिलाई लगा ली। अब थोड़ी सी जगह जो हमने छोड़ी है वहाँ से इसको हमको पलटना है और इसके जो चारों कॉर्नर है ना उनको अच्छी तरीके से कोई भी नुकीली चीज़ से आप इसको निकाल लीजिएगा, कैंची की हेल्प से या फिर देखिए किसी भी नुकीली लकड़ी से इसके जो चारों कॉर्नर हैं उनको अच्छी तरीके से आपको निकाल के सेट कर लेना है पहले। तो इस तरीके से मैंने कपड़ों को सेट कर लिया है। अब जो खुली हुई जगह है वहाँ पे सिलाई लगा लेंगे और चारों तरफ भी हम सिलाई लगा के बीच बीच पे भी सिलाई लगा के इसकी कुल्टिंग कर लेंगे, एक दो सिलाई लगा के। तो इस तरीके से देखिए बोरी, कपड़ा और कंबल आपस में अटैच हो गए हैं। अब एक पेपर लेना है और सेवन इंच बाई सेवन इंच पे एक पेपर हमको कट करना है। देखिए लंबाई चौड़ाई हमको बराबर रखनी है, सेवन इंच बाई सेवन इंच। आप थोड़ा छोटा साइज भी कर सकते हैं, पर जिस साइज का हम डोरमेट बना रहे हैं ना उस साइज पे ये सेवन इंच बाई सेवन इंच का पेपर ही हमको कट करना है। अब इस तरीके से देखिए बीस सेंटर निकाल लेंगे, लंबाई पे भी और चौड़ाई पे भी बीस सेंटर पहले हम निकाल के रेडी कर लेंगे। तो अभी मैंने लंबाई पे बस बीस सेंटर निकाला है, चौड़ाई पे बाद पे निकाल लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स इसको इस तरीके से ना पेपर को फोल्ड करना है और इसका भी बीस सेंटर निकाल लेंगे। अब बीस सेंटर से बीस सेंटर को मिलाते हुए देखिए ये जो पेपर है इसको जैसे मैंने देखिए ऐसे ना डायमंड शेप पे जैसे मैंने रखा है वैसे ही रखना है।
और ये जो बेडशीट है तो ये भी देखिए डिब्बे डिब्बे वाली है, तो आपको ना जो निशान मैं लगा रही हूँ वो दिखाई नहीं देगा। कोई भी प्लेन कपड़ा यदि होता तो आपको जो डिज़ाइन है वो अच्छे से समझ पे आती, फिर भी आप देखिए ध्यान से देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ पे आ जाएगा। ये जो चौक से मैंने निशान बनाए हैं ना, ये देखिए ये अलग ही दिखाई दे रहे हैं। तो एक तरफ एक बॉक्स बनाया, एक तरफ एक बॉक्स बनाया। अब बीचों बीच पे देखिए सबसे पहले तो हम यहाँ पे बीच सेंटर देखिए इस तरीके से फोल्ड करते हुए यहाँ पे भी हमको बीच सेंटर निकाल लेना है, चौड़ाई पे भी, और ये लाइन खींच लेंगे। अब ये देखिए जो पेपर था इसको इस तरीके से फोल्ड करके रखना है और फिर यहाँ पे ना हाफ पे हमको निशान लगाना है। देखिए इस तरीके से, ये जैसे मैंने निशान लगाया है बस वैसे ही आपको निशान लगाना है। आधा निशान मैंने यहाँ पे लगाया है पेपर का। तो ऐसे देखिए बीच सेंटर से रखेंगे नीचे की तरफ से और फिर इस तरफ भी हम ऐसे निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पे भी मैंने निशान लगा लिया। अब ये जो निशान हमने लगाए हैं इनके ही साइज पे हमको कपड़े की कटिंग करनी है। तो आपके पास देखिए कोई भी पुरानी टी शर्ट है, लेगी है, उसका कपड़ा आप कट कर सकते हैं। तो पेपर के साइज पे ही हम फोर पीस कपड़ों के कट कर लेते हैं। ये देखिए ये पेपर के साइज पे तो मेरे पास ये देखिए वेलवेट का कपड़ा रखा हुआ है क्योंकि मैं सिलाई वगैरह करते रहती हूँ। अब आप लोग तो सिलाई ज़्यादा करते नहीं होंगे फ्रेंड्स, तो आपको कोई भी पुराना कपड़ा लेना है, टी शर्ट का, लोअर का, लेगी का, कोई भी पुराना कपड़ा आप ले सकते हैं। दो पीस मैंने इस तरीके से कट कर लिए हैं देखिए, और दो पीस मैंने चौकोर यहाँ पे कट कर लिए हैं। अब इनको कैसे हमको सेट करना है देख लेते हैं। तो ये देखिए जो निशान हमने लगाए थे बस उनके ही ऊपर हमको ये कपड़ों को रखना है और चारों तरफ से इसको हम पिनअप कर लेंगे। अब ये देखिए दूसरा वाला जो हमने निशान लगाया था उसके ऊपर भी हम ये कपड़े को रखेंगे और चारों तरफ से हम पिनअप कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारी ये देखिए अच्छे से पिनअप मैंने कर लिया है। अब जो छोटे वाले कपड़े के पीसेस हमने कट करे थे उनको भी इस तरीके से रखना है। और ये देखिए जैसे रख रहे हैं ना, या तो फिर आप कच्ची सिलाई लगा लीजिए या तो फिर आप पिनअप कर लीजिए। पिनअप करने से क्या होता है, कपड़े जो है वो खिसकते नहीं हैं। तो इसको भी मैंने पिनअप कर लिया। अब ये देखिए इसको भी हम पिनअप कर लेते हैं, लास्ट वाला जो कपड़े का पीस बचा है उसको भी। तो चारों तरफ इसको भी हम पिनअप कर लेते हैं। तो ऐसे हमको पिनअप कर लेना है और फिर थोड़ी सी जगह को छोड़ते हुए चारों पीसेस पे हमको ना सिलाई लगानी है। थोड़ी सी जगह को छोड़ेंगे और पूरा चारों तरफ से इसको हम जोड़ के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए थोड़ी थोड़ी जगह को छोड़ना है और चारों पीसेस पे हमको चारों तरफ सिलाई लगानी है। दो दो इंच हमको जगह छोड़नी है और पूरा चारों तरफ हम सिलाई लगा के इसको रेडी कर लेंगे और बहुत ही प्यारा doormat आपका बन के रेडी होगा। तो अभी चलिए मैं आपको सिलाई लगा के भी दिखा देती हूँ। और इस तरीके के जो doormat होते हैं मार्केट में बहुत ही महंगे मिलते हैं।
और बहुत ही जल्दी ख़राब भी हो जाते हैं। तो फटे पुराने बेकार कपड़े हम सभी लोगों के घरों पे होते ही हैं। और साड़ी से तो देखिए फ्रेंड्स आपने बहुत सारे door mat बनाए होंगे, पर उनको बनाने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। बुनाई करने में, क्रोशिया चलाने में हमारा जो टाइम है वो बहुत ज़्यादा देखिए ख़राब होता है। पर इस तरीके के जो door mat होते हैं बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और इनको आपको हाथ से भी नहीं बनाना पड़ता है, मशीन की हेल्प से आप इनको बना सकते हैं। तो ये जो door mat मैंने बनाया है तो मैंने दो दिन पे इसको बना के रेडी किया है, क्योंकि फ्रेंड्स देखिए मुझे और भी काम करने पड़ते हैं घर के भी। यदि आप देखिए सिर्फ आप कोई काम नहीं करते हैं, आप सिर्फ door mat बनाना चाहते हैं, तो यदि आप आराम से बनाना चाहते हैं तो आपका ये दो दिन पे आराम से बन के कंप्लीट हो जाएगा। और यदि देखिए आप इसको एक ही दिन पे कंप्लीट करना चाहते हैं ना, तो ये आपका एक दिन पे भी बन के रेडी हो जाएगा। आ, मैंने इसको देखिए थोड़े थोड़े टाइम निकाल के मैंने इस door mat को बनाया है, तो मेरा इसको बनाने में दो दिन लगा है। यदि आप कंटिन्यू इसको बनाएंगे तो आपका ये एक दिन पे भी बन के रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए हमने चारों पीसेस जो पिनअप किए थे उन पे हमने सिलाई लगा ली और बस थोड़ी सी जगह हमने छोड़ी है। तो ये देखिए चारों तरफ हमने सिलाई लगा ली और सभी पे देखिए इसी तरीके से हमको थोड़ी सी जगह ऐसे छोड़ना है, क्योंकि फिर इसके अंदर हम ना आ, कॉटन को भर के रेडी करेंगे, जिससे कि ये जो door mat है बहुत ही मुलायम सा बन के रेडी होगा और बनने के बाद जो है इसका जो डिज़ाइन है ना बहुत ही प्यारा बन के रेडी होगा। तो इस तरीके के door mat तो आपको देखिए मार्केट पे यदि आप ख़रीदने भी जाएंगे तो नहीं मिलेगा। फटे पुराने बेकार कपड़ों से आप देखिए पुरानी लेगी से, लोवर से, टी शर्ट से इस तरीके के door mat आप घर पे बना सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। अभी जो देखिए थोड़ी थोड़ी जो हमने खुली जगह छोड़ी है तो आप इसके अंदर कॉटन भी भर सकते हैं। और यहाँ पे मैं देखिए सॉफ्ट टॉय वाली जो कॉटन होती है ना उसको मैं इसके अंदर भर रही हूँ, क्योंकि ये जो कॉटन होती है धोने के बाद भी इकट्ठी नहीं होती है। यदि आप देखिए कॉटन यूज करेंगे तो फिर वो इकट्ठी हो जाती है। तो यहाँ पे हमको जो टॉयज़ वगैरह पे जो कॉटन यूज होती है वो वाली कॉटन हमको यहाँ पे यूज करना है। अब चारों तरफ कॉर्नर पे अच्छे से कोई भी नुकीली चीज़ से इसको देखिए ये जो रुई है इसको सेट कर देंगे। या फिर देखिए फ्रेंड्स आपके पास साड़ी दुपट्टे होंगे तो उनसे बारीक बारीक कपड़ा आप कट करके भी इनके अंदर भर के इसको रेडी कर सकते हैं, तो उससे भी आपका ये जो door mat है ना मुलायम सा बन के रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से आप साड़ी दुपट्टे भी इसके अंदर भर सकते हैं और कॉटन है यदि आपके पास तो आप कॉटन भी भर के चारों जो डिज़ाइन हमने बनाई है उनको आप रेडी कर सकते हैं। तो चारों जो डिज़ाइन है उनके अंदर बस इसी तरीके से देखिए हमको अच्छे टाइट से, ज़्यादा भी टाइट हमको नहीं भरना है इतना। देखिए जब आप भरेंगे ना, doormat बनाएंगे तो आपको जब आप इसके अंदर कॉटन भरेंगे तो आपको खुद समझ पे आ जाएगा कि आपको इसके अंदर कितनी कॉटन भरना है। बस पतली पतली आपको एक लेयर अंदर भर के रेडी करना है। और फिर जो खुली हुई जगह थी बस उस पर हम सिलाई लगा लेंगे। और मैंने यहाँ पे door mat बनाने के लिए देखिए थोड़ा वेलवेट का कपड़ा लिया था, क्योंकि जो वेलवेट का कपड़ा होता है ना फ्रेंड्स, उससे कोई भी धागे वगैरह नहीं निकलते हैं। तो लेगी का, टी शर्ट का ही कपड़ा हमको यहाँ पे यूज करना है। चारों जो खुली जगह थी उस पर मैंने सिलाई लगा ली। अब door mat को साइड पे रखते हैं और लेना है फटी पुरानी बेकार लेगी टी शर्ट है तो टी शर्ट ले लीजिए। और यहाँ पे देखिए आपके पास जो भी कलर है उससे आप बना के रेडी करिएगा। मेरे पास जिस कलर की लेगी थी तो मैं उस कलर का यूज कर रही हूँ। अब देखिए जो सिलाई होती है लेगी की, वहाँ पे वहाँ से ना हमको ये देखिए इस तरीके से कटिंग कर लेना है और ऊपर की लास्टिक भी हम अलग कर लेंगे। और पूरा पहले लेगी को इस तरीके से कटिंग करके हम खोल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे मैं कटिंग कर रही हूँ, बस मोटी मोटी जो लाइन होती है सिलाई की उसको हम अलग करके देखिए इस तरीके से लेगी को खोल लेंगे। और अब हमको यहाँ पे निशान लगाना है दो इंच पे। तो देखिए अभी चौक से हम निशान लगा लेते हैं दो इंच पे। तो यहाँ पे बहुत सारे देखिए पहले हम ना लेगी पे निशान लगा लेंगे दो दो इंच का गैप देते हुए। और जैसे फिर हम ये जो निशान लगा रहे हैं तो बस इनको हमको कट करके पट्टियाँ रेडी कर लेना है। दो इंच चौड़ी हमको लंबी लंबी पट्टियाँ, लंबी पट्टी, छोटी पट्टी, सभी पट्टियों का यूज हो जाएगा। छोटे से छोटी पट्टी भी आपकी काम आ जाएगी, उसको आपको फेंकना नहीं है। अब कैसे हमको देखिए ये पट्टियाँ जोड़ना है देख लेते हैं। तो किनारे से देखिए आधा इंच का गैप देते हुए जैसे मैंने चौक से लाइन खींची है वैसे ही हमको लाइनें खींचनी है। तो दो लाइन मैंने यहाँ पे खींच के रेडी कर ली है आधा इंच का गैप देते हुए। तो बहुत ही प्यारा सा यहाँ पे हमारा ना डिज़ाइन बन के रेडी हो जाएगा। और कलर कॉम्बिनेशन कपड़ों का आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो ये देखिए जैसे मैं आधा इंच का गैप दे के लाइनें खींच रही हूँ, बस वैसे ही हमको लाइनों को खींच लेना है। और ये जो लाइनें हम खींच रहे हैं ना, तो फिर इसी के ऊपर हमको वाइट वाली पट्टी जो है वो जोड़ के रेडी करना है। मैंने यहाँ पे वाइट कलर की लेगी का यूज किया है, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स आपको ना दिखाने के लिए अच्छे से देखिए जब हम सिलाई वगैरह लगाते हैं ना तो सिलाइयाँ जो है वो अच्छे से दिखाई देनी चाहिए, कटिंग भी आपको अच्छे से दिखाई देगी तो आप अच्छे से बना के रेडी करेंगे door mat को। अब यहाँ पे देखिए ये जो जहाँ पे हमने सिलाई लगाई थी कपड़े के ऊपर, वहीं पे हमको पट्टी को डबल करते हुए ऐसे रखना है। और फिर ये देखिए जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसको हम कट कर देंगे, या फिर आप देखिए फोल्ड करके भी आप इसको लग जोड़ के रेडी कर सकते हैं। अब ये देखिए ये जो दूसरी पट्टी है इसको इस पट्टी के ऊपर ऐसे रखेंगे और फिर यहाँ से हम ऐसे सिलाई लगा लेंगे पूरा नीचे तक।
और जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसको कट कर देंगे। और छोटी छोटी पट्टियों को भी फेंकना नहीं है, ये जो छोटी छोटी पट्टियाँ भी है ना वो भी हमारी काम पड़ेंगी अभी बाद पे। तो ये देखिए एक लाइन हमने जैसे जोड़ ली। अभी मैं आपको थोड़ा सा और सिलाई लगा के बता देती हूँ। दूसरी पट्टी लेना है और इस तरीके से देखिए पहली पट्टी के ऊपर ये दूसरी पट्टी रखना है और ज़्यादा गैप हमको यहाँ पे नहीं छोड़ना है। तो ये देखिए दूसरी पट्टी भी हम लगा लेते हैं और फिर यहाँ तक हमको सिलाई लेते आना है बीच सेंटर तक, और फिर बीच सेंटर पे आने के बाद फिर यहाँ से हम दूसरी पट्टी लगा लेंगे। तो बस ऐसे ही हमको देखिए जोड़ते जाना है। तो यहाँ पे आप देखिए दो लाइन तीन लाइन पट्टी को जोड़ के रेडी कर सकते हैं। अभी तो मैं देखिए पहले इस जो चारों डिज़ाइन है हमारी उसके चारों तरफ ना मैं दो लाइनें पहले कंप्लीट कर लेती हूँ। तो इस पे मैंने दो पट्टी जोड़ ली। अब सभी पे हम दो दो पट्टी जोड़ के, दो लाइन की पट्टी जोड़ के ऐसे रेडी कर लेंगे पूरा। फिर और पट्टियाँ यदि बचेगी लेगी से तो हम और लाइनें जोड़ के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैंने ये जो चौकोर वाली डिज़ाइन थी उन पे दो पट्टी जोड़ी है, तीन पट्टी मैंने जोड़ी है, और ये जो देखिए हाफ जो डिज़ाइन थी उस पर मैंने फोर पट्टी जोड़ के रेडी कर ली है। अब यहाँ पे बीच पे देखिए जो खाली जगह बची हुई है ना, तो ये देखिए जैसे मैं बीच सेंटर पे निशान लगा रही हूँ, पहले तो वैसे बीच सेंटर पे हमको निशान लगा लेना है। तो ये जो निशान हमने लगाए हैं इसके किनारे पे हमको बाद पे हम भर के रेडी करेंगे डिज़ाइन को। पहले जो क्रॉस पे जो डिज़ाइन है उसको भर के रेडी करेंगे। अब दूसरे कलर का कपड़ा हमको यहाँ पे लेना है, लेगी का या टी शर्ट का। तो ये देखिए मेरे पास एक टी शर्ट पड़ी हुई थी तो उसी का कपड़ा है, और टी शर्ट को इस तरीके से थोड़ा सा हम खींच के डोरी के जैसे बना लेंगे। पर ये जो टी शर्ट है ना फ्रेंड्स, तो इससे देखिए ज़्यादा डोरी के जैसे ये ना नहीं हो रही है, क्योंकि इसका जो कपड़ा है वो थोड़ा दूसरा है। तो देखिए इस तरीके से लंबी लंबी पट्टी हमको यहाँ पे कट कर लेना है टी शर्ट से, और फिर दो इंच लंबी यहाँ पे हमको छोटी छोटी पट्टियाँ कट कर लेना है। तो अभी देखिए बस बैठे बैठे आराम से आपकी ये कटिंग हो जाएगी। जब भी आपको फुर्सत मिलती है तो पहले आप कटिंग कर लीजिए आराम से, फिर जब आपको टाइम मिलता है तो आप सिलाई मशीन पे बैठ के आ, सिलाई कर लीजिए, बहुत ही आसान है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने ब्लू कलर की पट्टियाँ भी कट कर ली हैं। अब ये पट्टियों को कैसे लगाना है मैं थोड़ा सा आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये क्रॉस पे ना दो तीन लाइनें खींच लेंगे, क्योंकि ये जो जितनी भी खाली जगह है क्रॉस पे इसको हमको भर के रेडी करना है। ये देखिए तो आपकी जितनी भी लाइन बनती है, दो लाइन तीन लाइन, इसको पूरा आपको भरना है।
जिससे कि क्या होगा, जो गैप है वो दिखाई नहीं देगा और बहुत ही प्यारा सा ना इसका डिज़ाइन भी बन जाएगा। तो बस एक पट्टी लेंगे, उसको इस तरीके से किनारे रखना है और फिर अच्छे से डबल सिलाई लगा के इसको लॉक कर देना है। और फिर बस एक के बाद एक पट्टी हम इस तरीके से रखते जाएंगे और फिर पूरा देखिए हम सिलाई लगाते जाएंगे। बहुत ही इजी है फ्रेंड्स, बस आपको ना थोड़ी सी भी सिलाई आती है तो आप इस तरीके का जो door mat है उसको बना सकते हैं। और यदि आपको देखिए थोड़ा कुछ समझ पे नहीं आता है तो आप एक दो बार वीडियो को अच्छे से देखिएगा, आपको बहुत ही आसान तरीके से ये वाला जो door mat है बनाते बन जाएगा। इस पे कोई बुनाई की झंझट नहीं है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको बुनाई नहीं आती है, क्रोशिया चलाना नहीं आता है, तो आप देखिए सिलाई मशीन की हेल्प से इस तरीके के door mat बना सकते हैं और ये ना जल्दी बन जाते हैं। इस तरीके के door mat आप किसी को गिफ्ट भी कर सकते हैं, घर पे यूज भी कर सकते हैं। और ये जो देखिए पुराने कपड़े होते हैं ना, लेगी, टी शर्ट, इस तरीके के जो door mat होते हैं उनका, तो इन पे ना आप देखिए लोअर टी शर्ट का यूज भी कर सकते हैं। और जो हम बुनाई करके जब हम door mat बनाते हैं तो सिर्फ उस पे देखिए साड़ियों का ही बस यूज होता है। अब बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जो साड़ी वगैरह नहीं पहनते हैं, तो उनके लिए ये वाला आइडिया बहुत ही काम आएगा, क्योंकि इस पे हम लेगी का, टी शर्ट का, लोअर का यूज कर सकते हैं। तो बस ये देखिए ये जो लाइनें हैं बस ऐसे ही हमको भर के रेडी कर लेना है। और जब ये जो लाइनें पूरी भर के इस तरीके से रेडी हो जाएंगी ना तो फिर इसका जो लुक है बहुत ही प्यारा आएगा। तो अभी देखिए मैं पूरा इसको भर के रेडी कर लूँगी। अभी मैंने एक सिंपल सिलाई लगाई है, तो हम देखिए इधर भी सिलाई लगा लेंगे और लाइनों को जोड़ लेंगे, इधर भी जोड़ लेंगे। एक लाइन मैंने आपको बना के दिखा दिया है। अब ये देखिए जो खाली जगह है वहाँ पे भी हम इस तरीके से सिलाई लगा के ये छोटी-छोटी जो पट्टियाँ हैं इनको हम जोड़ के रेडी कर लेंगे। तो थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे देखिए सिलाई लगा के दिखा देती हूँ। ये देखिए ये जो लाइन थी ना इसको भी हम भर लेंगे। तो बस बहुत ही आसान है, जितनी भी खाली जगह है उसको बस आपको देखिए सिंपल इस तरीके से छोटी-छोटी जो ये मैंने देखिए पट्टियाँ कट करी थी टी शर्ट से, उनको इस तरीके से रखना है और बस पूरा हम सिलाई लगा के इसको भर के रेडी कर लेंगे। तो बहुत ही प्यारा सा लुक इसका आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मैं पूरे पे इस पे सिलाई लगा लेती हूँ, फिर आपको इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी। और ये ना बनने के बाद बहुत ही प्यारा door mat आपका बन के रेडी हो जाएगा।
मेरे घर पे बहुत सारी देखिए लेगी और टी शर्ट इकट्ठी हो गई थी, तो मैंने सोचा चलिए इनसे हम कुछ बना के रेडी करते हैं, क्योंकि बेकार यूँ ही पड़ी रहती है। और जो लेगी टी शर्ट होती है ना फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी जल्दी ख़राब हो जाती हैं। तीन चार महीने के अंदर जो होती है लेगी होती है बच्चों की, वो फट जाती हैं, फिर वो पड़े रहती हैं। तो आप देखिए उनसे इस तरीके के ना प्यारे प्यारे डोरमेट्स बना के रेडी कर सकते हैं। और आगे वीडियो में मैं ना और भी अलग अलग डिज़ाइन के डोरमेट आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये देखिए ये क्रॉस पे मैंने भर के इसको रेडी कर लिया है। अब ज़्यादा मेरे पास लेगी नहीं बची है, थोड़ी सी लेगी ब्लू कलर की बची है और थोड़ी सी मेरे पास देखिए वाइट कलर की लेगी बची है। तो ये जो साइडों पे थोड़ी सी जो जगह हमारी बची हुई है ना, उसको हमको देखिए दोनों कलर से भर के रेडी करना है। तो आप अभी देखिए मैंने दोनों कलर के यहाँ पे देखिए वाइट कलर के और ब्लू कलर के मैंने दो दो इंच चौड़ी मैंने यहाँ पे पट्टियाँ कट कर ली है। दो इंच लंबी है और एक इंच चौड़ी है ये पट्टियाँ। तो अब देखिए इनको कैसे हम एक लाइन हमको ब्लू वाली लगाना है और एक लाइन हम वाइट वाली लगाएंगे। तो इस तरीके से क्या होगा, जितनी भी लेगी हमारे पास थोड़ी थोड़ी बची है ना, दोनों का ही यूज हो जाएगा। तो यदि आपके पास भी देखिए थोड़ी सी जब बचेगी ये पट्टियाँ, तो आप उनसे दोनों कलर का आप यहाँ पे मिक्स आप एक लाइन दूसरे कलर की और एक लाइन दूसरे कलर की लगाइएगा। तो इस तरीके से क्या होगा कि जो थोड़ी सी लेगी बची है उसका भी यूज हो जाएगा और आपका ये जो डोरमेट है पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और इस डोरमेट को बनाने के लिए मेरी देखिए जो बड़े साइज़ की जो लेगी होती है, दो लेगी लग चुकी है इस पर, तो दो लेगी तो आपकी आराम से लग जाएगी। और यदि आप देखिए टी शर्ट से बना रहे हैं तो फिर तीन टी शर्ट आपकी लगेगी। तो अभी देखिए एक एक लाइन हम इस तरीके से इसको जोड़ लेंगे। तो जैसे मैं जोड़ रही हूँ बस वैसे ही आपको देखिए जोड़ के इसको रेडी कर लेना है। तो एक लाइन ब्लू वाली, एक लाइन वाइट वाली हम इसको देखिए इस तरीके से जोड़ के रेडी कर लेंगे। और आप चाहें तो ये जो सिलाइयाँ हैं हाथ से भी लगा सकते हैं, पर आप देखिए जब आप हाथ से सिलाई लगाएंगे ना तो आपको बहुत टाइम लगेगा। और फिर जो सिलाइयाँ होती है हाथों से जब हम लगाते हैं तो ज़्यादा टाइम तक वो सिलाइयाँ नहीं चलती है। पर आप देखिए सिलाई मशीन से इस तरीके से सिलाई लगा के इसको रेडी करेंगे तो ये जो सिलाइयाँ होती है पक्की होती हैं और लंबे टाइम तक चलती हैं। मैंने इस डोरमेट पे बीच पे प्लास्टिक की बोरी लगाई है। आप चाहें तो प्लास्टिक की बोरी का यूज भी कर सकते हैं या फिर उसको स्पिक भी कर सकते हैं। सिर्फ आप देखिए एक ना पुरानी बेडशीट से या फिर पुरानी साड़ी और कंबल से भी इस डोरमेट को बना सकते हैं।
पर मेरे को यहाँ पे देखिए वाटर प्रूफ बनाना था तो मैंने बीच में प्लास्टिक की बोरी लगाई है। अब इस पर थोड़ा बहुत जैसे पानी गिर भी जाएगा ना तो नीचे की तरफ जो है हमारा फर्श गीला नहीं होगा और नीचे की तरफ ब्लैंकेट है तो थोड़ा बहुत पानी ये सोख भी लेगा। तो इस तरीके से बीच में आप प्लास्टिक की बोरी भी लगा सकते हैं या फिर आपके पास देखिए कुरियर पे जो प्लास्टिक बैग आते हैं उनसे भी आप इस door mat को बना के वाटर प्रूफ आप रेडी कर सकते हैं। तो बस इसी तरीके से जैसे मैंने देखिए एक तरफ भर के रेडी किया है तो बस चारों तरफ किनारों पे हमको इसको भर के रेडी कर लेना है। और जब आप चारों तरफ देखिए इसके भर के रेडी कर लेंगे ना तो बहुत ही प्यारा डिज़ाइन आपका बन के रेडी हो जाएगा। तो एक लाइन मेरी और बची हुई है तो इसको भी मैं कंप्लीट कर लेती हूँ जल्दी से। और ये वाला जो पार्ट था मैं स्पीक भी कर सकती थी फ्रेंड्स, पर बहुत से लोग ऐसे होते हैं ना फिर समझ पे नहीं आता है, तो इसीलिए मैंने देखिए इसको मैंने स्पीक नहीं किया है, इसको मैं पूरा डाल दे रही हूँ क्योंकि जो लोग बनाना चाहते हैं तो उनको आसानी से समझ पे आ जाएगा कि मैंने कैसे ये जो लाइनें थी उनको जोड़ के मैंने रेडी किया है। और बहुत दिनों बाद मैं आज ये door mat का वीडियो डाल रही हूँ। बहुत दिनों से मैंने door mat का वीडियो नहीं बनाया था क्योंकि इसको बनाने में थोड़ा देखिए टाइम लगता है, पर जब ये door mat बनता है ना तो बहुत ही अच्छा बन के रेडी होता है। अब ये देखिए ये जो हमने पट्टियाँ जोड़ी थी, आप चाहें तो उनको वैसे भी यूज कर सकते हैं, पर जब देखिए हम इसकी कटिंग करेंगे ना तो इसका जो लुक है उस पर चार चांद लग जाएगा। बस देखिए आधा इंच से भी हमको कम गैप देते हुए इस तरीके से कटिंग करनी है और बहुत ही प्यारा लुक आपके door mat का आएगा। तो ये देखिए एक लाइन मैंने कट कर ली, अब ये जो दूसरी लाइन है इधर से भी कट कर लेते हैं। और जो चारों जो डिज़ाइनें हमने बनाई है ना चारों तरफ, बस उसको ऐसे ही हमको देखिए कटिंग कर लेना है। जैसे मैंने देखिए आपको एक लाइन कट करके दिखाई है, बस ये दूसरी लाइन भी कट कर लेंगे। और जहाँ जहाँ पे ये वाइट पट्टी हमने लगाई है ना तो सभी को हम कटिंग कर लेंगे। तो मैं पूरा कटिंग कर लेती हूँ, फिर मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ कि ये कैसे बन के रेडी हुआ है। तो ये देखिए इस पे भी हम कटिंग कर लेंगे, बहुत ही आसान है, दस मिनट पे आपकी ये कटिंग हो जाएगी। मुझे दस से पंद्रह मिनट इसको कटिंग करने पे लगा था। तो यदि आप देखिए बहुत आराम से भी ये कटिंग करेंगे ना तो आधा घंटे के अंदर तो आपकी कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए हम इसको पूरा कट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसकी ना पूरी कटिंग कर ली है और कटिंग करने के बाद ना इसका जो लुक है बहुत ही अच्छा आया है। तो आप देखिए कटिंग ज़रूर करिएगा क्योंकि कटिंग करने के बाद जो आपका door mat है ना उस पर चार चांद लग जाएगा। अठारह इंच हमारे door mat की चौड़ाई है और छब्बीस इंच इसकी लंबाई है। तो बहुत बड़े साइज पे ये door mat मैंने बनाया था। आप इसको देखिए मेट के जैसे भी यूज कर सकते हैं। पीछे की तरफ भी देखिए बहुत ही फिनिशिंग से है, कुल्टिंग भी बहुत ही अच्छी हो गई है और थोड़ी सी जगह पे फोल्ड करके आप इसको रख सकते हैं। आप इसको और भी बड़े साइज पे बना सकते हैं।
तो देखिए बहुत ही मुलायम है, गुदगुदा सा है। आप इसको एज अ doormat यूज कर सकते हैं, मेट यूज कर सकते हैं। खाना खाने के लिए देखिए जब आप बैठते हैं तो आप इसको चटाई के जैसे भी यूज कर सकते हैं। और अभी तो सर्दियां आने वाली है तो ये तो आपके बहुत ही काम आएगा और बहुत ही सुंदर बन के रेडी हुआ है। बनने के बाद तो देखिए फ्रेंड्स ना बहुत ही सुंदर लग रहा है। और आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा ये door mat कैसा बन के रेडी हुआ है। और अच्छा लगा हो तो आप भी बना के ट्राई करिएगा और फिर मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपने जो door mat बनाया वो कैसा बना है। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पे यदि आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए। और वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ आप ना एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। जल्दी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।